इस वक्त हम महनूल हक स्टेडियम में हैं और यहाँ सामने मतदान केंद्र है और मतदाताओं में उत्साह है और हम ये समझने के लिए आए हैं कि जो बरसात के दो साल पहले जो बारिश हुई थी और उस बारिश के के दौरान जो लोगों की स्थिति हुई थी, क्या वो मुद्दा इस बार चुनाव में है या फिर इस मुद्दे से इतर कोई और मुद्दा चल रहा है? कई यंग जन वोटर भी हैं और आ, सभी लोग वोट गिरा के आ रहे हैं। एक सवाल, ये वही जगह है, ये वही जगह है और हमें लगता है कि राजेंद्र नगर का वो वही इलाका है जिस इलाके में बाढ़ बरसात की हाँ वो बाढ़ कोई प्रकृति प्रदत्त नहीं था, सिस्टम का फेल्योर कहा गया था उस वक्त में। क्या इस बार उस चुनावी मुद्दा है या फिर जैसी चीजें चल रही थी वैसी ही चल रही?
चुनावी मुद्दा है, एकदम मुद्दा है, चुनावी मुद्दा
मुद्दा है ही है, चुनावी मुद्दा एकदम है, चुनावी मुद्दा है।
चुनावी मुद्दा है।
उसका असर वोट पर पड़ेगा क्या?
बिल्कुल बिल्कुल पड़ेगा सर, बिल्कुल पड़ेगा।
क्योंकि ये एक पैमाना है, मतलब डेमोक्रेसी का एक पैमाना है। जिस तरीके से नाव चल रही थी इस इलाके में, लोग जिस हाल में रहे, खास करके बुजुर्ग, छः सात फीट पानी रहा, कई दिनों तक वो पानी रहा।
जी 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 जी। हमारे रोड में छः सात फीट पानी था, सात फीट।
तो ये इस बार जो आप वोट गिराने गए, वोट गिरा के आप बाहर निकल रहे हैं, क्या वाकई में वो मुद्दा है या फिर ये चीजें ये जेहन से लोगों का निकल गया कि नहीं अब चलिए कोई बात नहीं है?
नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है। ऐसे वोट तो देना ही चाहिए, छोड़ना नहीं चाहिए। हाँ वोट तो नहीं छोड़ना चाहिए, वोट तो बहुत कीमती चीज़ होती है।
हाँ नहीं, हम एक एक मिनट हम समझ लेना चाहेंगे। हाँ, आप शायद आप उस समय यहाँ रही होंगी तो वो दर्द हर किसी के जेहन में है। तो वो एक पब्लिक के लिए यही है कि आप चुनाव के समय आप उस अपने दर्द को ईवीएम मशीन पर लोग व्यक्त कर सकते हैं, और कोई तरीका पाँच वर्षों में किसी पब्लिक के पास और कोई अधिकार नहीं है। तो क्या इस बार के चुनाव में ये मसला है कि ईवीएम पे वोट करने से पहले आपके जेहन में वो सवाल उठ रहा हो?
हाँ उड़ रहा है।
आपसे भी हम जानना चाहेंगे कि ये, क्योंकि ये यहाँ का रिजल्ट पूरे वो वो तस्वीर भी चल रही है, आज भी चल रही है, पहले भी ये तस्वीर यहाँ की वायरल होती रही है। तो यहाँ आप सजग मतदाता हैं, तो उसी सजगता से लोग वोट कर रहे हैं, उस दर्द को लोग भूल गए या फिर जो एक अपना पॉलिटिकल सिस्टम है उस सिस्टम में चीज़ें चल रही हैं?
दर्द को भूलना नहीं है और बहुत सूझबूझ के साथ वोट देना है उस कैंडिडेट को जो कुछ कर पाए हम लोगों के लिए, उसी को दिए।
उसी को देना है, उसी को देना है, उसी को हम लोग दिए हैं और उसी को मतलब सब दे अच्छा, फिर आगे के लिए अच्छा करे, इसलिए।
तो मतलब जेहन में है, याद है।
में तो है, याद कैसे नहीं रहेगा, उतना झेले हैं हम लोग।
लगता था कि पानी पानी कहाँ जाएँगे ऊपर से उतरेंगे तो वो तो जेहन में रहेगा ही। जेहन
मतलब क्योंकि पाँच वर्षों में एक मौका मिला है, मिलता है पब्लिक को, तो वो वो मौका कहते हैं लोग जात पात धर्म मजहब पार्टी में लोग बढ़ जाते हैं, लेकिन ये जो दर्द है ये दर्द बहुत ही उस बहुत ही खौफनाक वो दर्द था, उसका मतलब वो जहन में लोगों को है।
हाँ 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 जहन में है।
आ, आप आपसे भी पूछना चाहेंगे उस
इनसे पूछिए, वोट जो दे के आ गए।
नहीं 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 आ, आप तो उस पार्टी के नेता हैं, आपसे भी पूछना।
नहीं नहीं, हम नेता नहीं हैं।
हाँ, जरा आपसे भी हम जानना चाहेंगे कि क्या इस बार ये मसला याद है लोगों के जहन में है?
बहुत याद है और उसका असर देख रहे हैं कि वोटिंग ज़्यादा हो रहा है। अब वो नोटा पे पड़े या किसी अदर्स को पड़े, लेकिन ये चीज़ तो हो रही है। वोट का विभाजन हो चुका है। जो माननीय विधायक हैं उनका जाना लगता है कि शायद तय हो चुका है, जिस हिसाब से वोटिंग हो रहा है। हम लोग तो आक्रोश बहुत है।
लो, लोगों में आक्रोश है,
एक बार भी जो घूमने नहीं आए, आप गार्जियन न हैं, आप क्षेत्र के सेवक अपने आप को बोलते हैं वोट लेने के समय, तो सेवक का काम है ना कि जनता डूबी तो वहाँ जा कर के आप उसका हाल समाचार लें, वो आप लिए नहीं, तो इस चीज़ का आक्रोश है। अगर घूम जाते तो शायद आक्रोश कम हो गई होती।
तो उन्हें तो शायद कोरोना हो गया था तो फिर उसका असर।
ये उस समय डेंगू हो गया, अभी कोरोना हो गया, अब भो, वोट मांगने के लिए कैसे घूम रहे हैं? वोट मांगने के समय कोरोना नहीं है, वो तो जान के कोरोना दिखा दिए कि दस बस बीस जगह जहाँ गए इतना ना गाली उनको पड़ने लगा कि लगा कि कोरोना के माध्यम से हम बंदे हो जाते हैं, वही ज़्यादा बढ़िया है।
अच्छा, कुछ और वोटर वोट करके आ रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
आ, जरा हम आप आपसे ये समझना चाहेंगे कि ये वही जगह है, शायद आप जहाँ से आएंगे वो दर्द आप लोगों को भी याद होगा कि उस बारिश में नाव चला करती थी इस स्टेडियम में, आपके भी सड़कों पर नाव चला करती। क्या इस बार के वोट में उसका वो जो दर्द है वो उस दर्द का एहसास ईवीएम मशीन पर हो रहा है क्या?
क्या
हाँ।
कि या फिर लोग जिस पार्टी को मानते हैं पार्टी के साथ हैं, या फिर जिस जो पहले जैसे वोटिंग होती थी उसी पैटर्न पे लोग वोट कर रहे हैं?
अब तो ये लोगों की सोच है ना तो वो कैसे बता सकते हैं कि हाँ नहीं होना तो चाहिए क्योंकि ज़रूरी था उस समय किया गया था तो क्या बोल सकते हैं।
अब हम आपकी सोच जानना चाहते हैं। आप आप बताइए कि अगर आप इस इलाके में होंगे तो वो आ, वो वक्त आपके जेहन में होगा कि, कि किस तरीके से पानी में लोग डूबे हुए थे और लोगों में एक सप्ताह से ज़्यादा समय तक जो स्थिति बनी हुई थी, हाँ दो हज़ार में 2018 में जो स्थिति बनी थी, तो वो उसका असर चुनाव पर है या फिर जैसे लोग जिस दल के साथ लोग जुड़े रहते हैं उस दल के साथ लोग
हाँ पिछला साल जो हुआ था। तो है ही है आदमी को इतना करने के बाद तो थोड़ा सा तो ये होबे किया था कि उतना लोग मदद किया तो सब।
आ, जो वोट गिरा कर आ रहे हैं उनसे भी हम वही चीज़ों को समझना चाहते हैं। जरा ये आप वोट गिरा के आ रहे हैं, हम ये जानना चाहते हैं कि इस बार दो साल पहले जो यहाँ पे नाव चला चल रहे थे, नाव, वोटर के जेहन में वो दर्द याद है या फिर पार्टी के नाम पर, भाई भतीजेवाद के नाम पर, जाति के नाम पर लोग वोट कर रहे हैं?
जी। ये तो सब दे रहे हैं जैसे कि जो अच्छा काम कर रहे हैं उनके लिए।
मतलब वो दर्द जेहन में अब नहीं है,
नहीं वो तो समय ख़त्म हो गया। जो आगे का ना सोचा जाए।
मतलब लोग अब आगे की सोच रहे हैं, जो हो जो बीत गया सो बीत गया।
जी हाँ।
अच्छा, लेकिन इस बार आपके बूथ पर मतदान करने के लिए लोग आ रहे हैं बड़ी संख्या में।
जी हाँ।
हाँ, इस बार एक बड़ा बदलाव दिख रहा है कि जो शहरी क्षेत्र है, जिन शहरी क्षेत्रों में अमूमन उस तरीके से मतदाताएं नहीं निकलते हैं, बहुत से मतदान केंद्र पर आपने देखा होगा कि वोटिंग परसेंटेज को लेकर अच्छी बात है, वोट गिराकर लोग सेल्फी ले रहे हैं और जो वोटर घर से अभी तक नहीं निकले हैं वो वोटर जल्द से जल्द बाहर आए। ये इसकी एक अपील भी हम चाहेंगे कि आप दोनों लोग जन बाहर निकले हैं वोटिंग करके, हालांकि जिस तरीके का वोटिंग परसेंटेज होना चाहिए था वो दिख नहीं रहा है।
जी हाँ, भीड़
हाँ, तो वो आप चाहेंगे कि और लोग बाहर निकले इस आप जी।
जी, हम तो अपील अपील करना चाहेंगे, पाँच साल के बाद एक बार होती है, तो हम पब्लिक से अपील करना चाहेंगे आगे आके वोटिंग करें। टाइम का भी कम बचा हुआ है, जल्दी से घर से आके वोटिंग कर लें।
लेकिन ये वही इलाका है जो वही स्टेडियम है जहां आप रह रहे होंगे, उस इलाके में भी एक त्रासदी हुई थी दो वर्ष पहले, तमाम लोग डूबे थे, बहुत ही मतलब उन जेहन में वो पल एक पत्रकार के रूप में हमें भी याद है, एक वोटर के रूप में आपको भी याद होगा। तो क्या इस बार के वोट में उस दर्द का कोई प्रभाव दिख रहा है या बस बस जो जिस पार्टी में है पार्टी के सहारे लोग अपनी मानसिकताओं को आगे लेते हैं या जात पात के सहारे लोग चलते हैं, वो दर्द वोटर के रूप में आपको याद है या फिर चीजें उसी तरीके से चल रही?
नहीं, बिल्कुल, ये तो साल भर पहले ही हुई थी, बिल्कुल याद है, अच्छी तरह से याद है। सारे पॉइंट को प्लस माइनस कंसिडर करते हुए हम लोग अपना डिसीजन लेते हैं यहाँ पे किन को वोटिंग किया जाए। तो पॉइंट है डेवलपमेंट कितना हो रहा है, दूसरे को भी चांस मिलना चाहिए, क्या मिलना चाहिए, हम लोग डिसाइड करके।
क्या आपको लगता है कि वो चीजें याद, अगर आप उस वक्त यहाँ होंगे तो वो मंजर याद है, तो क्या उसका प्रभाव, आप वोट गिरा के बाहर आ गए इसलिए हम आपसे बात कर रहे हैं, उसका प्रभाव वोट पर पड़ रहा है?
हाँ, बिल्कुल उसका प्रभाव वोट पे पड़ रहा है। वो दर्द जो साल भर पहले का था, हम ग्रीनिया या जो भी हमारा घर आसपास में था उसको जो झेले हैं हम लोग सात दिन, आठ दिन या दस दिन, और उसके बाद आफ्टर इफेक्ट जो हुआ है उससे हम लोग बहुत परेशान, बहुत दुखी और दर्द में थे, और सभी लोग दर्द में थे, जिनके पास घर नहीं भी था उनके उन वो भी दर्द में थे। तो उसका इफेक्ट तो ज़रूर वोटिंग पे है।
तो इस बार दिखेगा, उसका भी इफेक्ट दिखेगा और लोग जो काम करेंगे वो आगे बढ़ेंगे और उनको चांस मिलेगा।
मतलब ईवीएम की तरफ बढ़ते हुए ये वो एहसास आपके
बिल्कुल एहसास था, बिल्कुल एहसास था। वो एहसास ही नहीं, वो दर्द था, वो आज भी है और चाहते हैं कि वो काम दिखे और वो दर्द मिटे और आगे वाले जो भी इस बार सरकार बनेंगे उस चीज़ को ध्यान में देखेंगे और ध्यान में रखते हुए आगे काम करेंगे हम लोग के आ, कुछ उत्थान के लिए, लोगों के लिए। और साथ में उस दर्द के साथ साथ शिक्षा का भी जो स्तर अभी गिर गया है हमारे पूरे bihar में, उसको भी जो उठाएंगे, शिक्षा के स्तर को ऊंचा उठाएंगे तो ज़रूर लोग उनको लाइक करेंगे।
अच्छा, ये आपको लग रहा है कि हम जो एजुकेशन सिस्टम वर्तमान आप हम लोग जिस जनरेशन के हैं वहाँ ठीक है उस तरह से कॉलेजेस की संख्या नहीं थी, स्कूलेज नहीं थे, लेकिन जो एक पढ़ाई का स्तर था वो हम देश स्तर पर अपनी एक बिहारी के रूप में अपनी पहचान स्थापित करते थे। आज आप कहीं लगता है कि उस तरह के प-, पढ़ाई की व्यवस्थाएं या जो क्वालिटी एजुकेशन है उसका अभाव है bihar में?
क्वालिटी एजुकेशन का अभाव के बारे में जो आप पूछ रहे हैं, मैं खुद भी शिक्षा से जुड़ी हुई हूँ और शिक्षण संस्थान से ही जुड़ी हुई हूँ और मैं बिल्कुल कहूँगी कि जो हमारे समय में था शिक्षा का स्तर अभी बिल्कुल भी गिर गया है और वो स्तर को ऊपर करने की ज़रूरत है। हर किसी को प्रयास करने की ज़रूरत है, ना कि सिर्फ शिक्षक को ज़रूरत है उस चीज़ की बिल्कुल, लेकिन साथ में सरकार को भी ज़रूरत है ये देखने की कि कैसे हमारे शिक्षा का स्तर गिर उठे और शिक्षण संस्थान फिर से नंबर वन पे आ जाए और patna का ही नहीं पूरे bihar का जो शिक्षण संस्थान है जिसका नाम हुआ करता था, patna साइंस कॉलेज का नाम हुआ करता था और भी यहाँ बहुत सारे शिक्षाविद हुए हैं, तो वो सब फिर से वापस आ जाए, इसका हम लोग आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं, चाहते हैं कि नए चेहरे या जो भी पुराने चेहरे हैं जो भी हमारे सरकार में आएंगे वो शिक्षा के बारे में सोचे और शिक्षा के स्तर को ऊपर करने का काम करें।
मतलब ये चुना, ये चुनावी मुद्दा है, मतलब आप ईवीएम पर जब वोट गिराने के लिए गई तो ये सारी चीजें आपके जेहन में चल रही थी।
धन्यवाद। बिल्कुल, शिक्षा भी चल रहा था और जो हमारा स्तर है, जहाँ हम रहते हैं, एक हमारा घर होता है, छोटा सा घर होता है और चाहते हैं कि उसमें हम सुख, चैन और शांति से रहें। आज क्या है, रोटी है, कपड़ा है, घर है और साथ में शिक्षा है। लेकिन वो जो त्रासदी एक साल पहले हुई जो हम लोगों को पूरी तरह से हिला के चला गया, बहुत दिनों तक हम लोग उस सिचुएशन में नहीं थे, ऐसा इमरजेंसी सिचुएशन आ गया था कि खाने के लिए भी हम लोग का जो घर में स्टॉक था वो सारा भी ख़त्म हो गया था। वो दिन याद है, हेलीकॉप्टर से कुछ गिरा था और उसको एक पैकेट्स गिरा था, उसके लिए भी धन्यवाद करती हूँ जिन जिन्होंने भी दिया था उस स्थिति में। लेकिन वो दिन बिल्कुल भी याद है और वो भविष्य में कभी ना आए इसकी मैं कामना करती हूँ और उम्मीद रखती हूँ।
चलिए धन्यवाद। हम वोटिंग करके जो लोग बाहर निकल रहे हैं उनके ओपिनियन को हम जानना चाहते हैं कि इस बार वो वोट कर रहे हैं तो क्या वाकई में उनके जहन में ये चीज़ें हैं? ज़रा हम कितने परसेंट वोटिंग हुई है, ये शहरों में बड़ा मुश्किल है, शहरों में शहरों में वैसे भी वोटिंग परसेंटेज काफ़ी कम हुआ करता है और ये वो वो इलाका है जिस इलाके में हम बात कर रहे थे कि आ, जब बरसात की वजह से पूरा ये इलाका मोहनुल हक स्टेडियम में नाव चला करता था। काफ़ी आप वोट गिरा कर आ गए, आप यूथ हैं, आप अगर उस बाढ़ के समय में आप यहाँ हों तो वो क्या वो दर्द जो महसूस किया लोगों ने उसका असर ईवीएम पर दिख रहा है?
जी। जी, जैसे बाढ़ में जो भी जो प्रॉब्लम हुआ था, ये तो जो भी मतलब हैं उनके नगर निगम का ही गलती था। और मतलब इसमें <clears throat> हमारे अभी पप्पू यादव जी क्षेत्र बाई क्षेत्र बहुत ही ज़्यादा घूमे थे, लेकिन मतलब मेरा मन था, मेरे घर में चार आदमी हैं, चारों वोटर, मेरी वाइफ गई है वोट देने, तो हम लोग भी सोचे थे कि उनको वोट देंगे, लेकिन अगर विकास के नाम पर देखा जाए तो मोदी ही बेटर है। मोदी जी को ही हमारे जो अभी हैं विधायक जी, तो वो तो कभी आते भी नहीं हैं हमारे इधर, लेकिन वहाँ के नेतृत्व देखते हुए यहाँ वोट कर रहे हैं।
तो ये ये नेतृत्व आप पिछले, आप तो वोट गिरा के आए हैं, ये सवाल इसलिए आपसे है कि उसी नेतृत्व के सहारे आपका जीवन यापन चलने वाला है। जब जब आप इस तरीके से डूबे, पिछले उन्हीं के नेतृत्व वाली सरकारें यहाँ रही हैं, नगर निगम भी उन्हीं का है, विधायक भी उन्हीं का है, और वो आपकी ज़रूरतों को पूरा नहीं करता है। और ये पाँच वर्षों में एक बार ही आपको मौका मिलता है अपने मताधिक मत के सहारे अपनी बात को प्रकट करना। तो जब वो वो चीज़ें नहीं होंगी तो फिर कैसे महसूस होगा कि ये लोकतंत्र का पर्व है?
जी नहीं तो सबसे बड़ा बड़ा बात है कि जो सिस्टम में जो भी काम करने वाला, काम बढ़िया करने वाला आदमी चाहिए, जीतने और हारने वाला से मतलब नहीं है। तो अब जैसा पानी देखे थे तो पानी तो पहले भी हर, हर साल होता ही है। तो पिछले साल जो nitish kumar जी का मीटिंग हुआ था, हम लोग news के माध्यम से देखे थे, तो उसमें मतलब था कि जो भी अपना होगा तो नगर निगम के जो भी अफसर हैं उनको बोला गया था कि आप अगर काम नहीं करेंगे तो फिर आप पर कार्रवाई होगी। तो वो लोग इस बार देखिए कहीं पानी नहीं हुआ, अभी हमारे मोहल्ला में करीबन चार फीट पानी जम जाता था। अलका कॉलोनी में संदलपुर से हम आते हैं तो मेरा तो सेंटर भी गलत हो गया है। तो वहाँ भी इस बार पानी अब नहीं है। अब जो भी ड्रेनेज
मतलब अ, अ, सरकार उस पर अमल करती हुई दिखे।
जी काम हो रहा है। तो जैसे हम तो सर मतलब आ, सरकारी तो हमें कुछ भी मतलब लाभ नहीं है और हमें चाहिए भी नहीं। लेकिन देख रहे हैं कि मतलब अभी आप bihar में कहीं भी जाते हैं तो सर मतलब पाँच घंटा छः घंटा में आप कहीं पहुंच जाते हैं। तो कहने से नहीं होता है, करने करना भी ज़रूरी है सर। तो उसके लिए अनुभवी आदमी का ज़रूरी है। तो अनुभवी आदमी को हम लोग वहीं देखते हैं, मोदी जी को ही देख करके जो भी वोट दे रहे हैं सर।
चलिए, तो ये इस अनुभव को समझिए और वोट देने को लेकर जो मानसिकताएं कैसी बनती और बनती है, जरा इसको भी समझिए। यही सियासत है और इसी सियासत के तहत देश की राजनीति भी चलती है और पॉलिटिकल पार्टी भी चलता है। और सिस्टम इसी तरीके से काम करते हैं कि ये जो जनतंत्र का महापर्व जिन्हें कहा जा रहा है, उसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि आप किसी व्यवस्था को लेकर नाराज़ हैं तो उसकी नाराज़गी आपको ईवीएम तक दिखाई दे। वो सारी चीज़ें खत्म हो जाती है जब स्लोगनों के सहारे राजनीति की सियासत साधने की कोशिश होती है। चलिए, हम यही समझना चाहते थे कि इस बार वाकई में क्या patna में जो लोग 2018 के बाढ़ में जो प्रभावित हुए थे, उनका इस बार के चुनाव में उसका कोई असर हो रहा है या नहीं हो रहा है। कैमरामैन प्रदीप के साथ संतोष, कशिश न्यूज़, मेहनुल हक स्टूडियो।